नमस्कार, बिहार समाचार में आप सभी का स्वागत है। आज है 18 अगस्त और आज हम बिहार के 15 प्रमुख खबर के बारे में जानेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आप सभी ये जरूर कमेंट करें कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही आपके ओर से एक प्यारा लाइक वीडियो को जरूर कर दे। बिहार में कोरोना वायरस संक्रमण के पिछले 24 घंटे में 25 25 नए मामले सामने आए हैं। नए मामले के सामने आने के साथ ही बिहार में कोरोना संक्रमित की कुल संख्या बढ़कर एक लाख छः हजार छः सौ अठारह हो गई है। आपको बता दें, सबसे ज्यादा कोरोना के पटना में 303 और मधुबनी में 203 नए मरीज मिले हैं। अभी फिलहाल कुल एक्टिव मरीजों की संख्या उनतीस हजार तीन सौ उनहत्तर है। वहीं कोरोना से अब तक 515 लोगों की जान जा चुकी है। बिहार सरकार ने कोरोना संक्रमण को देखते हुए कुछ अतिरिक्त सख्ती के साथ लॉकडाउन को 6 सितंबर तक बढ़ा दिया है। यह राज्य, जिला, अनुमंडल, ब्लॉक मुख्यालय और नगर निकाय क्षेत्रों में 6 सितंबर तक रहेगा। नाइट कर्फ्यू भी लागू रहेगा। हालांकि पहले ये चर्चाएं थी कि सरकार लॉकडाउन खत्म करने वाली है। इसका आपको विस्तार रूप से आपको एक वीडियो मिल जाएगा इसी चैनल पर, जिसमें आपको सारा चीज़ बताया गया है कि लॉकडाउन में क्या गाइडलाइंस जारी किया गया है, जिसके तहत आपका क्या शहर में क्या खुले रहेंगे, क्या बंद रहेंगे, तो उसे आप जरूर देख लीजिए जाके चैनल पर। जम्मू कश्मीर के बारामूला जिले के करारे इलाके में आतंकियों ने सोमवार को सीआरपीएफ और पुलिस की संयुक्त नाका पार्टी पर फायरिंग कर दी। हमले में तीन जवान शहीद हो गए। सीआरपीएफ के दो जवान और पुलिस के एक स्पेशल अफसर को गोली लगी थी। तीनों के अस्पताल में भर्ती करवाया गया था, जहां उन्होंने दम तोड़ दिया। शहीद हुए सीआरपीएफ के दोनों जवान बिहार के रहने वाले थे। इकचालीस साल के शहीद खुर्शीद खान रोहतास जिले के विक्रमगंज के रहने वाले थे। खुर्शीद सिपाही ड्राइवर की पोस्ट पर तैनात थे। तीस साल के शहीद लवकुश सुदर्शन शर्मा जहानाबाद जिले के थे। शुक्राबाद थाने के ऐरा गांव के रहने वाले थे। शहीद हुए देश के सपूतों को न्यूज 24/7 की ओर से दिल से सैल्यूट करती है। उनका ये बलिदान देश कभी नहीं भूलेगा। जदयू के पूर्व उद्योग मंत्री श्याम रजक सोमवार को राजद में शामिल हो गए। तेजस्वी यादव ने उन्हें पार्टी की सदस्यता दिलाई। इस मौके पर रजक ने कहा कि नीतीश कुमार सिर्फ अफसरों की सुनते हैं। पार्टी के कई मंत्री, विधायक, जनप्रतिनिधि खुद को प्रताड़ित महसूस कर रहे हैं। आगे आगे देखिए होता है क्या। उन्होंने कहा कि मैंने 2 अप्रैल को दलित उत्पीड़न के खिलाफ विधानसभा में वेल आकर प्रदर्शन किया था, तभी से मैं उन लोगों को खटकने लगा। वे सोच रहे थे कि दलितों की बात करने वाला कैसे आगे बढ़ रहा है। नियोजित शिक्षकों के लिए सरकार जल्द ही नई सेवा शर्त नियमावली लागू करेगी। शनिवार को स्वतंत्रता दिवस पर गांधी मैदान में आयोजित समारोह में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने यह घोषणा की। शिक्षकों को ईपीएफ का भी लाभ दिया जाएगा। इस मौके पर मुख्यमंत्री ने स्कूल में शिक्षकों, विश्वविद्यालय में सहायक प्रधानाध्यापक, doctor, nurse, lab technician, pharmacist, sanitary inspector और खेल कोटे से बासठ हजार तीन 320 से भी अधिक पदों पर नई बहाली की घोषणा की तो बिहार में अब रोजगार के भी अवसर जल्द ही खुलने वाले हैं। सुशांत के पिता के के सिंह के वकील विकास सिंह ने बॉलीवुड स्टार की पोस्टमार्टम रिपोर्ट पर ही सवाल खड़ा कर दिया है। उन्होंने उनके पोस्टमार्टम रिपोर्ट पर सवाल खड़ा करते हुए कहा कि आखिर रिपोर्ट में उनके मौत का समय क्यों नहीं है। यह बहुत ही अहम जानकारी है। उन्हें मारकर लटकाया गया या लटकने से मौत हुई है, यह मौत के समय से ही स्पष्ट होता है। जम्मू कश्मीर में हुए आतंकी हमले में शहीद बिहार के दो सीआरपीएफ जवानों की शहादत पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने गहरी संवेदना व्यक्त की है। सीएम नीतीश ने शोक संदेश में कहा कि देश उनके बलिदान को हमेशा याद रखेगा। मुख्यमंत्री इस घटना से काफी आहत है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि दोनों जवानों का अंतिम संस्कार राजकीय सम्मान के साथ होगा। बिहार एक तरफ कोरोना तो दूसरी तरफ बाढ़ की दोहरी मार झेल रहा है। कई जिलों में नदियां इतनी उफान पर है कि लोगों को अब रहने खाने में परेशान हो रही है। बाढ़ से जनजीवन पूरी तरह अस्त व्यस्त हो चुका है। लाखों लोगों के घर नदियों में समा चुके हैं और लाखों की आबादी बाढ़ के कारण बेघर हो चुकी है और लोगों को पूरी तरह जीना बेहाल हो चुका है। राजधानी पटना स्थित गंगा घाट का हाल बता दें कि गंगा का जलस्तर खतरे के निशान को पार कर गया है। अब हर दो घंटे पर नदी के जलस्तर में एक सेंटीमीटर की वृद्धि होती जा रही है। गौरतलब है कि रुक रुक कर हो रही बारिश के कारण गंगा नदी के जलस्तर में और भी ज़्यादा वृद्धि होती जा रही है। बॉलीवुड एक्टर सुशांत सिंह राजपूत को इंसाफ दिलाने के लिए मुहिम जारी रहेगी। सुशांत के भाई नीरज बबलू और उनकी भाभी नूतन सिंह ने आज एलजेपी अध्यक्ष चिराग पासवान से मुलाकात की। पटना स्थित एसके पुरी आवास पर इनकी मुलाकात हुई। मुलाकात के दौरान नीरज बबलू और उनकी पत्नी ने चिराग पासवान का आभार जताया। दरअसल चिराग पासवान ने एक्टर सुशांत सिंह राजपूत केस की सीबीआई जांच के लिए लगातार मांग की थी और इस मामले पर उन्होंने बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से भी फोन पर बातचीत की थी। पटना में देर शाम एक बहुत बड़ी घटना घट गई। घटना राजधानी के कोतवाली थाना इलाके की है, जहां इनकम टैक्स चौराहों पर सिलेंडर ब्लास्ट होने से एक व्यक्ति पूरी तरह जख्मी हो गया। सिलेंडर ब्लास्ट होने के इस मौके पर अफरा तफरी मच गई। बताया जा रहा है कि इनकम टैक्स चौराहे पर गाड़ी में हवा भरने के दौरान अचानक सिलेंडर ब्लास्ट हुआ, जिसमें एक शख्स जख्मी हो गया। अगली बड़ी खबर वैसे छात्र छात्राओं के लिए है जो नीट और जेई की परीक्षा की तैयारी करने में लगे हुए हैं। नीट और जेई परीक्षा रोकने से सुप्रीम कोर्ट ने इनकार कर दिया है। कोरोना को लेकर परीक्षा को स्थगित करने की मांग की गई थी, लेकिन कोर्ट ने कहा कि कोरोना का कारण क्या देश में सब कुछ रोक दिया जाए। जेईई मेन की परीक्षा एक से छह सितंबर के बीच रखी गई है, वहीं नीट की परीक्षा तेरह सितंबर को होनी है। सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि क्या देश में सब कुछ रोक दिया जाए, एक कीमती साल को यूं ही बर्बाद हो जाने दिया जाए।
सैनिटाइजर के नाम पर बिहार में बड़े पैमाने पर शराब की सप्लाई के धंधे का उत्पाद विभाग ने खुलासा किया है। उत्पाद विभाग की टीम ने भारी मात्रा में विदेशी शराब के साथ दो को गिरफ्तार किया है। सबसे बड़ी बात यह है कि शराब दिल्ली से सैनिटाइज के नाम पर नामी गिरामी कुरियर कंपनी सेफ एक्सप्रेस द्वारा मंगाई जा रही थी। बताया जा रहा है कि उत्पाद विभाग को गुप्त सूचना मिली थी कि दिल्ली से कुरियर कंपनी सेफ एक्सप्रेस के माध्यम से सैनिटाइजर की एक बड़ी खेप लगातार बिहार की ओर आ रही है। यह आशंका है कि सैनिटाइजर के नाम पर शराब का अवैध धंधा किया जा रहा है। बिहार विधानसभा को नया सचिव मिल गया है। बिहार सरकार ने राजकुमार सिंह को बिहार विधानसभा का नया सचिव नियुक्त किया है। सरकार की ओर से इसको लेकर अधिसूचना भी जारी कर दी गई है। सामान्य प्रशासन विभाग की ओर से अधिसूचना जारी की गई है। राजकुमार सिंह दरभंगा में जिला एवं सत्र न्यायाधीश के पद पर तैनात थे। सरकार की ओर से जारी अधिसूचना के बाद अब वह विधानसभा के सचिव होंगे। राज्य सरकार ने उन्हें इस पद पर प्रतिनियुक्ति किया है। गोपालगंज में एक बच्चे की निर्मम हत्या करने वाली दो महिलाओं को आज फांसी की सजा दी गई। दोनों महिलाओं को एडीजे चार कोर्ट ने यह सजा सुनाई है। हत्या करने वाली महिलाएं एक चाची और एक दादी है। घटना के बारे में बताया जा रहा है कि छितौना गांव निवासी विनोद तोराहा का बेटा देव अचानक घर से गायब हो गया था। बच्चे के गायब होने के बाद परिजनों तथा ग्रामीणों ने पूरे गांव में उसकी खोजबीन की, लेकिन उसका कुछ भी पता नहीं चला था। बच्चे की नहीं मिलने पर परिजनों ने इसकी सूचना पुलिस को दिया। सूचना मिलने पर पुलिस भी बच्चे की तलाश में जुट गई। इसी बीच बच्चे का शव गांव के ही एक खेत में पाया गया था। अगली सबसे बड़ी खबर, भारत के जाने माने सुप्रसिद्ध शास्त्रीय गायक पंडित जसराज का निधन हो गया। 90 साल की उम्र में पंडित जसराज ने अमेरिका के न्यू जर्सी में अंतिम सांस ली। उनके निधन से पूरे भारत में शोक की लहर है। जसराज का जन्म हरियाणा में हुआ था। जसराज ने संगीत दुनिया में 80 वर्ष से अधिक बिताए और कई प्रमुख पुरस्कार भी प्राप्त किए थे। इसी के साथ ही आज के समाचार में इतना ही। देखते रहिए न्यूज़ 24/7।